Hello my dear students, you are most welcome on WS Academy. This is me Kusum ma'am here. और ये है पॉलिटी लेक्चर सीरीज चल रही है जिसमें मैंने आपको N C R T sixth class polity complete कराई है और हम सेवन्थ क्लास एन पढ़ रहे हैं इंडियन पॉलिटी। आज से मैंने आपको, आपने देखा होगा हमारे यूट्यूब चैनल पे मैंने दिन के दो बजे आपको लेक्चर प्रोवाइड किया बेसिक साइंस का, जो कि एन से ही था, क्लास सिक्स से वो भी स्टार्ट किया मैंने। तो ये दो कंपोनेंट्स आपको साइड बाय साइड चलेंगे, साइंस और polity N C R T six to twelfth class पहले हम ये कंप्लीट करेंगे, उसके बाद बाकी एन सी आर टीज़। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर लेक्चर में दो चैप्टर्स कंप्लीट कराए, एक चैप्टर वन और चैप्टर टू। आज का जो चैप्टर नंबर थ्री है इसका टाइटल है how the state government works. State government कैसे काम करती है, ठीक है, तो ये आपको इसमें पढ़ना है। तो आ, बाकी जो हमने क्लास सिक्स्थ की एनसीईआरटी कंप्लीट की उसके जो नोट्स है पीडीएफ फॉर्म में मैं आपको हमारा जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पे मैं सेंड करूँगी, ठीक है। तो हमारे टेलीग्राम चैनल पे आप जो है इसको यूट्यूब चैनल से ही लिंक आपको मिलेगा, वहाँ पे आप वो ज्वाइन कर लीजिए ग्रुप, उसमें ही आपको जो है पीडीएफ्स मिलेंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो स्टेट गवर्नमेंट काम कैसे करता है? स्टेट गवर्नमेंट जो है, government works at three levels, national, state and local. ये आपको दिख रहा होगा कि जो गवर्नमेंट होता है एक कंट्री में, खास करके इंडिया की अगर हम बात करेंगे, वो तीन लेवल्स में आ, काम करता है। एक सेकेंड, इसको मैं डब्ल्यू पी एस पे खोलती हूँ। तो तीन लेवल्स पे गवर्नमेंट काम करता है। एक तो होता है नेशनल लेवल, दूसरा होता है स्टेट लेवल और तीसरा होता है लोकल लेवल। जो नेशनल लेवल होता है वहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, आप सब लोगों को पता है। और जो स्टेट लेवल होता है वो अपनी स्टेट की गवर्नमेंट होती है, ठीक है। और लोकल लेवल पे लोकल लेवल होता है पंचायती राज और म्यूनसिपलिटी जो होती है उनको हम लोकल लेवल बोलते हैं। तो तीन लेवल्स पे गवर्नमेंट होती है, नेशनल, स्टेट और लोकल लेवल। उसके बाद इस चैप्टर में ये लिखा गया है कि स्टेट्स में होते हैं M L As. M L A का नाम आपने सुना होगा। एम एल ए की फुल फॉर्म क्या है? Member of legislative assembly, member of legislative assembly, ठीक है। तो जो एम एल ए होता है वो लोगों को रिप्रेजेंट करता है स्टेट में। The M L As enter assembly and form the government. M L A ही क्या होते हैं? मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली होते हैं और वही गवर्नमेंट बनाते हैं, ठीक है। Every M L A is elected from one area, this area is known his constituency. देखो uh, इस पे जो एक स्टेट होती है उसमें हमने डिफरेंट डिफरेंट एरियाज़ को अलग अलग बाउंड्री सेट की होती है वोटिंग के लिए। उस पर्टिकुलर एरिया को हम कॉन्स्टिट्यूएंसी बोलते हैं और एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में बहुत सारे जो लड़ते हैं इलेक्शन उनमें से एक जीतता है और वही उसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कहलाती है। जो जीतता है वो एमएलए बनता है, ठीक है। और जो पार्टी ज़्यादा सीटें जीतेगी जीतेंगी, ज़्यादा कॉन्स्टिट्यूएंसीज में जीतेगी, वही गवर्नमेंट बनाती है और वही रूलिंग पार्टी बनती है। तो जो एमएलए होता है, ये कॉन्स्टिट्यूएंसी से इलेक्शन लड़ते हैं, बहुत सारे लोग लड़ते हैं, लेकिन जो जीतता है फिर वही एमएलए बनता है और वो एरिया उसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी कहलाएगी। A political party whose MLAs won more than half of number of constituencies in the state get majority. देखो जो पार्टी, हम आगे भी हायर लेवल पे भी पढ़ेंगे, आप इतना याद यहाँ पे रख लो कि जो पार्टी ज़्यादा सीटें जीतती है, ज़्यादा कॉन्स्टिट्यूएंसी से, वही रूलिंग पार्टी बनती है। जो बाकी मेंबर्स होते हैं ना, अगर बाकी जो मेंबर्स जीतते भी हैं लेकिन उनकी पार्टी ज़्यादा वोट नहीं, सीट्स नहीं ले पाती है, तो वो अपोजिशन में आ जाती है, वो अपोजिशन में आ जाती है। लेकिन जो पार्टी ज़्यादा सीटें लेती है वो रूलिंग पार्टी बन जाती है। इसके बाद हम देखेंगे वर्किंग ऑफ द गवर्नमेंट. देखो यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको क्या याद रखना है, जो एक स्टेट होती है, जैसे पहले जम्मू एंड कश्मीर की स्टेट थी, या अभी जैसे स्टेट ऑफ पंजाब है, पंजाब की स्टेट है, स्टेट का हेड होता है गवर्नर। कौन होता है हेड स्टेट का? गवर्नर होता है हेड, ठीक है। जैसे हरियाणा की स्टेट है वहाँ हेड है गवर्नर, पंजाब की स्टेट है वहाँ हेड है गवर्नर, ठीक है। तो हर एक स्टेट का हेड होता है कौन? गवर्नर होता है। और अगर हम गवर्नमेंट की बात करेंगे, गवर्नमेंट का हेड कौन होता है? गवर्नमेंट का हेड होता है चीफ मिनिस्टर और उसके जो मिनिस्टर्स होते हैं उनको हम काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स बोलते हैं। तो स्टेट का हेड होता है गवर्नर, लेकिन गवर्नमेंट का हेड होता है chief minister along with his council of ministers, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट समझ आया कि स्टेट का हेड होता है गवर्नर, लेकिन जो स्टेट की गवर्नमेंट होती है उसका हेड होता है चीफ मिनिस्टर और उसके मिनिस्टर्स, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, ठीक है। तो यही यहाँ पे लिख के था। The leader of ruling party who forms government is the chief minister. अब चीफ मिनिस्टर किसको अपॉइंट किया जाता है? चीफ मिनिस्टर उस वाले मेंबर को अपॉइंट किया जाता है जो जिस रूलिंग पार्टी ने ज़्यादा सीटें ली, उसका जो लीडर होगा ना उसी को अपॉइंट किया जाता है चीफ मिनिस्टर। तो ये होता है लीडर ऑफ रूलिंग पार्टी। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर जब स्टेट थी, यहाँ पे इलेक्शंस होते थे और यहाँ पे बहुत टाइम तक एनसी पावर में रहा, क्योंकि एनसी ज़्यादा नंबर ऑफ सीट्स उनकी ज़्यादा होती थी, वो जीतते ज़्यादा सीट्स थे। फिर उसके बाद वो रूलिंग पार्टी बना, रूलिंग गवर्नमेंट वही उनकी होती थी, रूलिंग पार्टी एनसी होती थी, नेशनल कॉन्फ्रेंस। उनका जो लीडर था डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला, उसको अपॉइंट किया जाता था एज चीफ मिनिस्टर। बात समझ आ गई? चले आगे देखते हैं। All MLA sit in a place called legislative assemblies. और जो ये मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली जो एमएलए चुने जाते हैं, जो उनको इलेक्ट किया जाता है, जो जीतते हैं, वो फिर एक जगह पे बैठते हैं, जिस उस जगह को हम लेजिस्लेटिव असेंबली बोलते हैं। बात समझ आ रही है? The Legislative Assembly is place uh, where leaders debate and discuss on important issues and make important bills. Legislative Assembly ही वो जगह है जहाँ पे ये एम एल एज बैठते हैं, वहाँ पे डिबेट होता है, डिस्कस होता है इंपॉर्टेंट मैटर्स और बिल्स पास होती है। अगर स्टेट में कोई भी इशू चल रहा है, वाटर क्राइसिस है, इलेक्ट्रिसिटी क्राइसिस है, स्कूल्स में कोई प्रॉब्लम है, वो डिबेट हो जाएगा लेजिस्लेटिव असेंबली में, ठीक है, वहीं पे असेंबली में डिबेट होता है। और अगर कोई कानून लागू करना है उसके लिए पहले बिल बिल पास होती है, वो बिल पास कहाँ होती है, वो भी असेंबली में पास होती है।
In addition to legislative assembly, press conference is also mode of knowing what the government does for people. और जो गवर्नमेंट होती है रूलिंग पार्टी होती है, वो एक तो असेंबली में फ्लोर ऑफ द असेंबली पे बोलते हैं कि हमने क्या क्या किया और बिल्स पास करते हैं, लेकिन उसके अलावा वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस भी देते हैं, जिसमें चीफ मिनिस्टर या बाकी मिनिस्टर्स बोलते हैं कि हमारे क्या प्रोग्राम्स है प्लान्स है, हमने कितना ये किया, कितना इंप्रूवमेंट आया, क्या कर रहे हैं तो प्रेस कॉन्फ्रेंस के थ्रू भी वो बोलते हैं। The government work through various departments like public works department agriculture health education तो जो गवर्नमेंट होती है, अब ऑब्वियसली वो ऐसे तो काम नहीं करेगी। उसका ईजी बनाने के लिए, काम को ईजी बनाने के लिए uh, क्या रखा गया है? डिफरेंट डिपार्टमेंट्स बनाए गए हैं। तो जो गवर्नमेंट काम करती है, वो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के थ्रू काम करती है। जैसे पब्लिक वर्क्स का डिपार्टमेंट होता है एग्रीकल्चर का डिपार्टमेंट होता है हेल्थ का होता है एजुकेशन का होता है, ठीक है? बात समझ में आ गई? The government has power to make new laws for the state regarding health and sanitation. तो देखो ये हम आगे पढ़ेंगे। तीन लिस्ट्स होते हैं हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, तीन लिस्ट्स हैं। एक होता है स्टेट लिस्ट दूसरा होता है यूनियन लिस्ट और तीसरा होता है कंकरेंट लिस्ट। अब जो ये स्टेट लिस्ट होता है ना, इसमें जितने भी आइटम्स हैं ना, उस पर स्टेट गवर्नमेंट लॉ बनाती है। जितने भी स्टेट लिस्ट में आइटम्स होते हैं, जैसे सैनिटेशन है, जैसे हेल्थ है, ठीक है, डिफरेंट जैसे एग्रीकल्चर है, तो उनमें जो है स्टेट गवर्नमेंट लॉ बनाती है स्टेट लिस्ट वाले आइटम्स पे। Laws made for the laws for the state are made by the legislative state legislative assembly. जितने भी हमारे जितने भी स्टेट एक स्टेट के लिए लॉ बनाने होते हैं, कानून बनाने होते हैं, वो कौन बनाता है? वो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली में बनते हैं। लेकिन अगर हमें पूरी कंट्री में लॉ बनाने हैं, फॉर एग्जांपल जो यूनियन लिस्ट में आइटम्स होते हैं, जैसे डिफेंस है, बैंकिंग है, कम्युनिकेशन है, अगर इनमें कोई लॉ बनाना है जो यूनियन लिस्ट में आइटम्स है, वो बनता है पार्लियामेंट में, यूनियन पार्लियामेंट में बनता है वो लॉज। लेकिन जो स्टेट के लिए, पर्टिकुलर स्टेट के लिए लॉज बनाने होते हैं, वो असेंबली, स्टेट असेंबली में बनते हैं। बात समझ में आ गई? आई होप इतना आपको क्लियर हुआ होगा। Head of the state governor होता है, head of the government chief minister होता है along with the council of ministers, ठीक है। और तीन लिस्ट्स होते हैं, स्टेट लिस्ट, यूनियन लिस्ट और कंकरेंट लिस्ट। स्टेट लिस्ट में जितने भी आइटम्स होते हैं उन पे स्टेट गवर्नमेंट लॉ बनाता है। लेजिस्लेटिव असेंबली वो जगह होती है जहाँ पे एम एल एज बैठते हैं और बिल्स पास करते हैं। एम एल ए होता है मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, जो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में बहुत सारे लोग इलेक्शन लड़ते हैं, जो जीतता है वही एम एल ए बनता है, ठीक है। और जो जो जिस पार्टी को ज़्यादा नंबर ऑफ सीट्स पे जो जीतेगा, जो पार्टी जीतेगी वही जो है वही रूलिंग पार्टी कहलाएगी और वही पार्टी गवर्नमेंट बनाती है। इतना आज हमने देखा और हमने देखा कि स्टेट गवर्नमेंट वर्क करता है, वो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के थ्रू वर्क करता है और जो भी उनको कानून लाने होते हैं वो लेजिस्लेटिव असेंबली में उनकी बिल्स पास करते हैं। इतना हमने समझा इस इस चैप्टर में। तो ये छोटा सा ही चैप्टर था आज जो हमने पढ़ा। तो इसके साथ साथ हम दूसरा चैप्टर भी आज ही कंप्लीट करेंगे, ठीक है। चैप्टर फोर है इसका इंडियन पॉलिटी का, सिविक्स जिसको हम बोलते हैं। चैप्टर फोर का टाइटल है growing up as boys and girls, ठीक है। Growing up as boys and girls, एक लड़का और लड़की हमारी सोसाइटी में कैसे ग्रो अप होते हैं। सबसे पहले इसमें जो बात की गई है, gender justice is an important issue to be highlighted. Gender justice एक, एक इंपॉर्टेंट इशू है जिसको डिबेट करना चाहिए, डिस्कस करना चाहिए, खास तौर के आज के ज़माने में। जेंडर जस्टिस मतलब होता है कि एक लड़का और लड़की, मतलब आप पर्सन्स को on the basis of gender discriminate नहीं करना, मतलब भेदभाव नहीं करना। अगर लड़का है लड़की, उनके साथ इक्वल ट्रीटमेंट होना चाहिए। जेंडर के बेसिस पे आप उनके साथ इनइक्वल ट्रीटमेंट क्यों कर रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल दी गई है इस चैप्टर में सोमोन आइलैंड्स के बारे में। सोमोन आइलैंड्स, अगर आप मैप देखोगे, सोमोन आइलैंड्स पैसिफिक ओशन में है, ठीक है, साउदर्न साइड में पैसिफिक ओशन में है सोमोन आइलैंड्स। यहाँ पे यहाँ की एग्जाम्पल दी गई है कि वहाँ पे gender on the base of gender क्या किया जाता है। देखो, Solomon Islands are one of the large large groups of uh, small islands in the southern part of Pacific Ocean. Pacific Ocean एक बड़ा ओशन है, उसके सदर्न पार्ट में जो है सोमोन आइलैंड्स है। बोला जाता है नाइनटीन ट्वेंटीज़ की बात है, वहाँ पे चिल्ड्रन जो है वो बच्चे जो है वहाँ के वो स्कूल नहीं जाते थे। वहाँ पे क्या होता था, जो ही when the babies start walking on own, they were left under the care of their older brother and sisters. Children as old as five years looked after their younger siblings. बोला जाता था कि जो वहाँ पे पाँच साल तक के बच्चे होते थे वो अपने छोटे भाई बहनों को का ख्याल रखते थे। जो ही बच्चा थोड़ा चल चल पैर पैर थोड़ा चलना स्टार्ट करता था, उसको अपने भाई बहनों के हवाले किया जाता था और अपने जो पाँच साल तक भाई बहन होते थे वही उनकी देखभाल करते थे। After attaining the age of nine years, boys joined the older boys for outdoor activities like fishing, planting coconuts. However, girls continued looking after the younger ones. जो ही ये बच्चे नौ साल के होते थे, अगर वो लड़के होते तो लड़कों को बाकी दूसरे बड़े लड़कों के साथ बाहर भेजा जाता था। वहाँ पे उनको फिशिंग और प्लांटिंग कोकोनट्स, कोकोनट ट्रीज लगाने के लिए भेजा जाता था, क्योंकि सोलोमो सोमोन आइलैंड जो है, आइलैंड के ऑब्वियसली उसके इर्द गिर्द पानी होता है, तो वहाँ पे यूजुअली फिशिंग की जाती है, मछलियाँ पकड़ने का काम किया जाता है। तो वो मछलियों मछलियाँ पकड़ने उनको सिखाया जाता था और कोकोनट ट्रीज़ कैसे लगाते हैं वो भी सिखाया जाता था। लेकिन उनकी एज की जो गर्ल्स होती थी उनको कंटिन्यूअसली उसी काम पे लगाया जाता था जो वो कर रही थी आ रही है, जैसे उनके छोटे भाई बहनों को नज़र गुजर रखना, उनको पालना। When when girls became teenagers at in 14 years of age, they were allowed more freedom as they could then go for fishing and uh, fishing and planting activities or help their mothers in cooking etc. बोला जाता था लड़कों को तो नाइन इयर्स की एज में बाहर भेज देते थे बाहर के कामों के लिए, लेकिन गर्ल्स जो ही फिर चौदह साल की होती थी, फोर्टीन ईयर्स की होती थी, जब वो टीनेजर बनती थी, उनको फिर बाहर का बाहर के कामों के लिए भेजा जाता था, फिशिंग के लिए, प्लांटेशन के लिए, या उनको बोला जाता था कि अपनी माँ का हाथ बटाओ कुकिंग में।
अब अब बात आती है मध्य प्रदेश की, ठीक है? In Madhya Pradesh, Indian boys and girls had different outlook. The school for boys was open while the one uh, one for girls was closed. Men and women do equal work, but it is not valued equally. अगर लेकिन ये थोड़ा पुराना कॉन्सेप्ट होता है एन में। अगर मध्य प्रदेश की बात करेंगे, इवन अभी भी फॉर फ्लंग एरियाज में ऐसा होता था कि बॉयज़ का स्कूल ज़्यादा खुला रहता था as compare to girls school, और काम तो दोनों सही सेम करते थे, मर्द भी और औरत भी, मैन भी और वुमेन भी बहुत काम करते थे, दोनों इक्वल काम करते थे, लेकिन वैल्यू होता था किसके काम का, मर्द मैन के काम का, क्योंकि ये बाहर जाता है, बाहर से दिन भर मेहनत करता है। लेकिन जो औरत घर पे होती है वो भी बहुत काम करती थी, उतना ही काम करती थी, उससे ज़्यादा काम करती थी, लेकिन उसका वैल्यू ज़्यादा नहीं होता था, ठीक है, तो उसका वैल्यू ज़्यादा नहीं होता था। तो ये बताते हैं कि जेंडर के बेसिस पे आप मेल हो या फीमेल हो, उस पर आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन होता है, डिफरेंस होती है, ठीक है। तो इस चैप्टर में वही इसमें लिखा गया है। Valuing housework. Many women work in office and many do only household work. Valuing housework is an important element which needs to be propagated in the society. बोला जाता है कुछ औरतें ऑफिस में भी काम करती है, लेकिन कुछ सिर्फ घर का काम करती है। तो बोला जाता है कि जो हाउस होल्ड का वर्क होता है, जो आपके हाउस कोर्स होते हैं, जो आप खाना पकाते हैं, कपड़े धोते हैं, बच्चों को स्कूल भेजते हैं, सफाई करते हैं, ठीक है, बाकी घर की देखभाल करते हैं, उसको भी हमें वैल्यू करना चाहिए। तो सोसाइटी में इस आइडिया को प्रोपागेट करना चाहिए कि ये जो ये वाला काम है इसको भी आप वैल्यू करो, क्योंकि ये औरतें भी बहुत काम करती हैं। If we look at the lives of domestic workers, they are involved in activities like sweeping, cleaning, cooking, washing clothes, dishes, looking after children. Most of these are women. तो अगर देखते हैं कि अगर हम डोमेस्टिक वर्कर्स की बात करेंगे, जो घर में काम करने वाले बंदे होते हैं, कभी कुछ लोग रखते हैं घर में काम करने के लिए कोई, तो जो हर एक काम करते हैं, कुकिंग भी करते हैं, सफाई भी करते हैं, कपड़े भी धोते हैं, बर्तन भी धोते हैं, बच्चों को पालते हैं, लेकिन जो है इनमें आप देखोगे डोमेस्टिक वर्कर्स में ज़्यादातर औरतें होती हैं इस काम के लिए। A number of housework actually involves many different tasks. The work requires strenuous and physically demanding situation. तो जो घर में काम होती है ना, वो एक तरह की नहीं होती है, वो डिफरेंट होती है। यहाँ से खाना बनाना, यहाँ से चाय बनाना, यहाँ से कपड़े धोना, यहाँ से सफाई करना, यहाँ से मेहमान को देखना, यहाँ से छोटे बच्चों को देखना, तो इसमें बहुत एनर्जी लगती है, ठीक है। तो इसलिए इसको वैल्यू करना चाहिए। Women's work and equality. While the constitution does not discriminate between male and female, in reality discrimination still carries on. The government has set up Anganwadis or child care centers in several villages to help women. तो जैसे कि आप सब लोगों को पता है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में इक्वलिटी की बात की गई है, यहाँ पे कोई भेदभाव की बात नहीं की गई है। उसके बावजूद अगर हम देखेंगे ग्राउंड रियलिटी कुछ और ही है, यहाँ पे डिस्क्रिमिनेशन होती है on the base of gender. तो जेंडर जस्टिस की की बहुत ज़रूरत है। आजकल इसको डिबेट भी करना चाहिए और जेंडर जस्टिस के आइडिया को प्रोपोगेट भी करना चाहिए कि अगर औरत है, कोई मर्द है, दो जेंडर्स अलग अलग है तो लेकिन उनके साथ इक्वल ट्रीटमेंट करो, ठीक है। बोला जाए, इसमें यह भी लिखा है कि गवर्नमेंट ने आंगनवाड़ीज़ या चाइल्ड केयर सेंटर्स बहुत सारे बनाए हैं, गाँव में भी बनाए हैं। उस क्यों बनाए हैं? सो दैट कि अगर कोई औरत घर में काम कर रही है, उसके बच्चा जो है वो आंगनवाड़ी जाएगा, सो दैट उसको ज़्यादा बर्डन ना हो और आंगनवाड़ी में बच्चा सीखेगा भी और उसके न्यूट्रिशियस डाइट भी मिलेगा। तो आंगनवाड़ी इसी के लिए बनाएगी। और ये भी इसलिए भी बनाया गया कि अगर कोई औरत जॉब भी करना चाहेगी, एटलीस्ट वो उस टाइम के, के लिए काम पे जा सकती है और जितने टाइम वो उतने टाइम वो अपने बच्चे को आंगनवाड़ी सेंटर में डाल सकती है। तो जो विलेज में औरतें हैं उनको फ्रीडम देने के लिए, उनका बर्डन कम करने के लिए गवर्नमेंट ने आंगनवाड़ीज़ हर जो है आप देखोगे हर एक गाँव में रखे हैं, चाइल्ड केयर सेंटर्स भी हर एक गाँव में रखे हैं। आजकल प्राइमरी स्कूल्स भी, गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल्स बहुत जगह पे होते हैं, ठीक है। तो ये था इस इन दो चैप्टर्स में यही लिख के था, एक तो जेंडर जस्टिस के बारे में और how government state government works इसके बारे में। तो मुझे उम्मीद है आप सब लोगों को ये ये जो कॉन्सेप्ट्स हैं समझ आए होंगे। Please write in the comment section कि आपको जो है कितना समझ आया, ठीक है। और मैंने जो है आपको बताया कि हमने एन सी आर टी दो कंपोनेंट स्टार्ट किए। एक तो अभी शाम को साढ़े आठ बजे आपको मिलता है Indian polity N C R T, और दिन के दो बजे आपको रोज़ मिला करेगा साइंस का। आज मैंने एक साइंस का लेक्चर दिया था एन सी आर टी का। बराबर क्लास सिक्स से ट्वेल्थ तक हम सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे हर एक चैप्टर में। बाकी अगर कोई भी कोर्स लेना चाहता है हमारे एकेडमी की ऐप पे, उसके लिए आपको डब्ल्यू एस अकेडमी की ऐप डाउनलोड करनी है, वहाँ पे जाके फिर आपको रजिस्टर करना है जिस भी कोर्स में आप रजिस्टर करना चाहते हैं। हमने रिसेंटली लॉन्च किया है जे के एस के लिए टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए कोर्स, उसमें पूरा general studies U P S C standard का फ्रेश लेक्चर्स आपको मिलेंगे पूरे जनरल स्टडीज़ के। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं, अभी रजिस्ट्रेशन हो रही हैं, कुछ दिनों के बाद हम रजिस्ट्रेशन क्लोज करके क्लास स्टार्ट करेंगे। वी एल डब्ल्यू के कोर्सेज में भी रजिस्ट्रेशन अभी ओपन है। बाकी I wish you all the best, take very good care of yourself. अल्लाह हाफिज़।